Hello students, welcome to Eduauraa. I am Priya Kumari, your mentor for Indian economy. बात कर लेते हैं कि failure of economic planning in India के क्या कारण थे, यानी कि भारत में जो Economic प्लानिंग हुई वो किस कारण फेल हुई, वो सफल नहीं रही। इसका सबसे पहला रीजन था inequality in the distribution of income and wealth. इसका दूसरा कारण था फेलियर टू कंट्रोल इन्फ्लेशन। अगर मैं तीसरे कारण की बात करूं तो रीजनल इम्बैलेंस भी इसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण था। इसी के साथ-साथ इनएडिक्वेट डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर भी इसमें शामिल था। अनएम्प्लॉयमेंट भी उस समय काफी हद तक इंक्रीज हो गई थी, जिसकी वजह से प्लानिंग सक्सेसफुल नहीं रहा, ऐसा कहा जा सकता है। मासेस के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की अगर मैं बात करूं तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव नहीं हो पाई, सब्सटैंशियली ये आगे नहीं बढ़ पाई। इसी के साथ-साथ डेफिसिट फाइनेंसिंग भी काफी हद तक बढ़ गया था। तो स्टूडेंट्स, आई होप आप समझ गए कि कौन-कौन से वो कारण थे जिस वजह से Economic प्लानिंग सक्सेसफुल नहीं रहा। अब आगे बढ़ते हुए डिस्कस कर लेते हैं रिसोर्स मोबिलाइजेशन के बारे में। रिसोर्स मोबिलाइजेशन क्या है? रिसोर्स मोबिलाइजेशन ऐसी पॉलिसी या ऐसा एक मोड है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ये एक मीन्स है जिसकी मदद से गवर्नमेंट कई सारे अलग-अलग प्लान्स के लिए, कई सारे अलग-अलग प्रोजेक्ट्स के लिए फंड्स को रेज करती है। रिसोर्स मोबिलाइजेशन की अगर ऑब्जेक्टिव की बात करें या इसके उद्देश्य की बात करें तो इसका उद्देश्य है optimal utilization of the resources, यानी कि जितने भी रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं उनको सही तरीके से यूटिलाइज किया जा सके, उनका संपूर्ण यूटिलाइजेशन किया जा सके, ताकि हमारे सोसाइटी में जितने भी लोग हैं उन सभी में इन रिसोर्सेज को सही तरीके से बांटा जाए। आगे बढ़ते हुए ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि रिसोर्स मोबिलाइजेशन के मीन्स क्या-क्या हैं। इसके अंदर सबसे पहले आएगा इंटरनल रिसोर्स और दूसरे नंबर पे आएगा एक्सटर्नल रिसोर्स।